हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CSVTU की डिजिवर्सिटी पोटल में आप अपना रिजल्ट कैसे चेक करेंगे तो सबसे पहले CSVT को इस साइट पे आपको चले जाना है और उपन कर लेना है यहाँ पर आपको डिजिवर्सिटी लिखा हुआ मिलेगा इसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर टॉप में आप देखेंगे login लिखा हुआ है home और login तो login पे जाना है और student login section पे चले जाना है यहाँ पर आपको जाने के बाद अपना login ID और password साथी verification code फिल करके आपको login करना है जब आप login करोगे यह सारे जीचे फिल करके तो आपके सामने में आपका जो dashboard है वो open हो जाएगा अब आपको जिस भी semester का result देखना है action वाले column के सामने में result लिखा हुआ है उसे क्लिक करके open कर लेंगे तो आपका result इस तरीके से खुल जाएगा आपके सामने में आप इसे चेक कर सकते हैं अपने marks देख सकते हैं अब आप यहाँ पर इसे नीचे में देखोगे तो यहाँ पर print का भी option दिया गया है तो अगर आप print करना चाहो तो print भी कर सकते हो और अगर प्रिंट नहीं करना है तो आपने result देखी लिया है तो आप back to dashboard करके वापस से जा सकते हो अगर वीडियो पसंद आए तो like share करें और revealing में कैसे apply करते हैं या retortling में इसके लिए next वीडियो में जरूर देखें मिलते है next वीडियो में